स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। देखिए जैसे जैसे एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन पास आ रहे हैं वैसे वैसे एमपी बोर्ड भी काफ़ी कुछ नई नई चीज़ें ट्राई कर रहा है, यानी कि नए नए चेंजेस कर रहा है। जैसे कि आपका जो एडमिट कार्ड आएगा इस बार उस पर क्यूआर कोड भी रहेगा, उसी को स्कैन करके आपको एग्जाम सेंटर पर एंट्री दी जाएगी। एंड एक नया ऐप भी बनाया गया है जिससे कि आपके जो पेपर्स हैं बोर्ड एग्जामिनेशन के उसकी ऑनलाइन मॉनिटरिंग की जाएगी कि वो कहाँ जा रहे हैं, किसके थ्रू जा रहे हैं। एंड ऐसे एक और बड़ा चेंज इस बार एमपी बोर्ड की तरफ से किया जा रहा है, जो कि उतना नया तो नहीं है क्योंकि ये चीज़ एमपी बोर्ड प्रीवियस सेशन में भी ट्राई कर चुका है, कहीं ना कहीं बेनिफिट होगा, इस कारण से एमपी बोर्ड इस सेशन में भी उसको कंटिन्यू कर रहा है। जी मैं बात कर रहा हूँ आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर्स की, जो कि आपसे सेट में आएंगे। अब कितने सेट आएंगे, हर सेट में डिफरेंट क्वेश्चन रहेंगे, कोई सा सेट टफ आएगा, कोई सा सेट ईजी आएगा। ऐसे काफ़ी सारे डाउट्स आप सभी की तरफ से आ रहे थे, तो यही सारी चीज़ें मैं आपको आगे बताता हूँ। वीडियो में एंड तक बने रहिए, नहीं तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन आइकन ऑन करके रखिएगा। एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन से जुड़ी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं आपको यहाँ पर देता रहूँगा। अब देखिए ये चीज़ तो फिक्स हो चुकी है कि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के जो पेपर्स आएंगे वो सेट में आएंगे, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। तो इस चीज़ से आप बच तो नहीं पाओगे, तो बेहतर यही रहेगा कि आप इस चीज़ को अच्छे से समझ के जाओ ताकि आप एग्जाम में कोई भी मिस्टेक ना करो। क्योंकि कितने सेट आएंगे, कैसे आएंगे और क्यों आएंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। उसका एक मेन रीज़न है कि आप अभी तक जो सेट का मीनिंग समझ रहे हो वो प्री बोर्ड के प्रैक्टिस सेट पेपर जैसा समझ रहे होगे, जो कि एमपी बोर्ड ने जारी किए थे। प्री बोर्ड के पेपर आपके दो दो सेट में आए थे, सेट ए में और सेट बी में। दोनों ही सेट में आपको डिफरेंट क्वेश्चन दिए गए, तो हो सकता है कि किसी सेट में आपको टफ क्वेश्चन दिए हों, किसी सेट में आपको ईजी क्वेश्चन दिए हों। एंड अगर ऐसा ही बोर्ड एग्जामिनेशन में आ गया तो आप समझ सकते हैं कि एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन कितने ज़्यादा टफ हो जाएंगे। किसी बच्चे के हाथ में ईजी पेपर आएगा, किसी बच्चे के हाथ में टफ पेपर आएगा एंड काफ़ी ज़्यादा अनफेयर कॉम्पिटिशन हो जाएगा। अभी तक आप यही मीनिंग समझ रहे हो, पर ऐसा है नहीं है। यहाँ पर एमपी बोर्ड का सेट से मीनिंग थोड़ा सा डिफरेंट है, वही मैं आपको समझा देता हूँ। जबकि होता सेट का मीनिंग वही है जो कि आप समझ रहे थे। डिफरेंट पेपर आते हैं, डिफरेंट क्वेश्चन होते हैं, कोई सा ईजी होता है, कोई सा टफ होता है। पर यहाँ पर एमपी बोर्ड आपसे ये कहना चाह रहा है कि बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर आएंगे तो सेट में यहाँ पर चार से पाँच सेट हो सकते हैं। आपके प्री बोर्ड के पेपर आए हैं दो सेट में ए और बी में, तो आपके जो बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर हैं वो ए बी सी डी और ई तक भी आ सकते हैं। मैक्सिमम पाँच सेट होते हैं, प्रीवियस सेशन में चार सेट थे ए बी सी डी। पर ट्विस्ट यहाँ पर ये है कि हर एक सेट पेपर में आपके जो क्वेश्चन है वो सेम ही रहेंगे। अगर कोई दो नंबर का क्वेश्चन सेट ए में आया है तो वही सेम क्वेश्चन आपका बी में भी रहेगा, सी में भी रहेगा, डी में भी रहेगा और ई में भी रहेगा। अब आप ये सोच रहे होगे फिर सेट में देने से फायदा ही क्या हुआ जब हर एक क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन सेम ही आ रहे हैं। तो देखिए फायदा आपको यहाँ पर नहीं दिखेगा, आपके जो पेपर आएंगे वो सेट में आएंगे, A B C D E करके ही आएंगे, क्वेश्चन भी सभी में सेम रहेंगे, बट उनका जो सीक्वेंस है वो चेंज कर दिया जाएगा। यानी कि किसी सेट में अगर एमसीक्यू क्वेश्चन नंबर वन पे पूछे गए हैं तो हो सकता है कि दूसरे सेट में एमसीक्यू क्वेश्चन नंबर टू पे पूछे जाए, क्वेश्चन नंबर थ्री पे पूछे जाए। अब इससे फायदा क्या होगा, जो आप एग्जाम में चीटिंग करते हो, इशारों से पूछते हो कि क्वेश्चन नंबर वन का वन बता दो, क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड बता दो, इस टाइप से जो आप पूछते हो, अब अगर आप वो करोगे तो आपके जो आंसर है वो मिस्टेक आएंगे। क्योंकि हो सकता है कि आपके पास ए सेट आया है, उसमें क्वेश्चन नंबर वन पर आपको चूज द करेक्ट दिए हो, पर जिससे आप पूछ रहे हो उसके पास सेट बी आया हो, उसमें क्वेश्चन नंबर वन पर आपको मैच द पेयर्स दिए हो, तो आप पूछ रहे हो चूज द करेक्ट के आंसर पर, वो आपको बताएगा मैच द पेयर्स के आंसर। तो यही मेन चीज आपको समझनी है कि पेपर आपके सेट में आ तो रहे हैं पर जो क्वेश्चन का सीक्वेंस है वो ऊपर नीचे हो सकता है। ये जैसे मैंने अभी आपको ऑब्जेक्टिव का बताया, ऐसे आपके दो नंबर के क्वेश्चन में भी ऊपर नीचे हो सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन को क्वेश्चन नंबर फाइव पे रख देगा, फाइव को सेवन पे रख देगा, ऐसे जो आपके पाँच सेट आ रहे हैं उन सभी में इस टाइप से आपके क्वेश्चन ऊपर नीचे किए जाएंगे। एंड इतनी हिम्मत तो आप करोगे नहीं एग्जाम सेंटर पर कि पूरा क्वेश्चन पढ़ के किसी से पूछोगे, ऐसे तो आप पकड़ा जाओगे, टीचर आपका यूएफएम बना देगा, आपका ईयर खराब हो जाएगा। तो जो चीज़ समझने की थी वो मैंने आपको बता दी, आपको परेशान नहीं होना है। आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर आएंगे तो सेट में, पर ऐसे नहीं आएंगे कि सभी में डिफरेंट क्वेश्चन होंगे। क्वेश्चन सभी के पास सेम ही रहेंगे, सीक्वेंस ऊपर नीचे रहेगा। ऐसा नहीं कि किसी के पास टफ पेपर आ रहा है, किसी के पास ईजी पेपर आ रहा है। मैंने आपको बता ही दिया तो फिर तो अनफेयर कॉम्पिटिशन हो जाएगा, ऐसा एमपी बोर्ड कभी करेगा नहीं। तो परेशान मत होइए, क्वेश्चन सभी के पास सेम ही आएंगे। एंड ये जो अपडेट आ रही है इसमें अभी आपको चार ही सेट का बताया जा रहा है, यानी कि ए बी सी डी करके आपके सेट पेपर आएंगे। कुछ और भी चीज़ें आपको यहाँ पर बताई जा रही हैं, जैसे कि जो पेपर्स आउट वगैरह करते हैं, जो सोशल मीडिया पर ग्रुप्स वगैरह बनते हैं, उन पर भी नजर रहेगी एमपी बोर्ड की इस बार से। आपके एडमिट कार्ड पर क्यूआर कोड भी रहेगा एंड आपके जो पेपर्स है वो तो सेट में आ ही रहे हैं। एंड वो इस तरीके से बांटे जाएंगे कि आपके आगे जो बैठा है, पीछे जो बैठा है, दोनों साइड जो बैठा है, सभी के पास डिफरेंट पेपर्स रहेंगे और आपके पास भी डिफरेंट पेपर आएगा, जिससे कि चीटिंग वगैरह ना हो। ये मेन है एमपी बोर्ड का सेट में पेपर देने का। तो उम्मीद है कि आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। आगे कोई अपडेट आती है वो मैं आपको बता ही दूंगा, तो कनेक्टेड रहिएगा। आज के वीडियो में इतना ही। कोई डाउट आता है कमेंट कर सकते हैं या फिर आप मुझसे Insta पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।